Google की तरफ से अब एक चीज और नई रिप्रेजेंट की गई है, eSIMTransfer, जहां पे अब आपको और ज्यादा इजीएस्ट वे देखने के लिए मिलेगा। किसी भी telecom स्टोर पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मुझे अपने मोबाइल में eSIM इंस्टॉल करवानी है या ट्रांसफर करनी है या चेंज करनी है। इस तरीके की फैसिलिटी आप कहीं भी किसी वक्त भी यूज कर सकते हैं विथ ऑपरेटर चेंज के साथ। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, रेगुलर अपडेट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि हम बात करें, करंटली सिचुएशन ये है कि तब आप अपने मोबाइल में eSIM चेंज करवाते हैं या फर्स्ट टाइम इंस्टॉलेशन करवाते हैं तो आपको स्टोर विजिट करना होता है, पूरा 10-12 मिनट का टेकिंग प्रोसेस है, उसे फॉलो करना होता है। उसके बाद ही आप प्रॉपर तरीके से या तो सिम अपने पुराने मोबाइल से नए मोबाइल में ट्रांसफर करवा लेते हैं या उसे फिजिकल में चेंज करवा सकते हैं। तो टाइम टेकिंग प्रोसेस ये ज़्यादा है जो कि बिना स्टोर पे जाए सक्सेसफुल डन नहीं होता है। नहीं तो आप अपने आप भी कर रहे हैं तो आपको मैसेज का वेट करना होता है, बहुत ज़्यादा प्रोसेस दिखाना पड़ता है। लेकिन फाइनली Google ने इंट्रोड्यूस किया है eSIMTransfer, जहां पे अब आपको Android to another Android device पर आप इजीली eSIM को ट्रांसफर कर सकते हैं, ऑपरेटर चेंज कर सकते हैं और बहुत सारी सेटिंग आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं eSIM के अंदर। जैसे कि मार्केट में बात करें एंड्रॉइड का और बात की जाए iOS का, एप्पल और Google दोनों ही कहीं ना कहीं एक दूसरे को बीट करते रहते हैं, eSIM इंट्रोड्यूस कर देते हैं, एक फिजिकल सिम इंट्रोड्यूस कर देते हैं। बट जो मेनली फोकस किया जा रहा है आने वाले स्मार्टफोन में भी आपको eSIM का ही सपोर्ट देखने के लिए मिलने वाला है। तब eSIM का क्रेज इंक्रीज बाय इंक्रीज हो रहा है पर डे, तो वहां पे eSIM को और ज्यादा फैसिलिट किस तरीके से किया जाए तो Google अपने नए अपडेट में लेके आने वाला है। जैसे कि बात करें, क्योंकि यहाँ पे तब eSIM की बात आती है तो मतलब आप telecom operators के एक जो ग्लोबल स्टैंडर्ड है तो आप उन्हें फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो Google ने ऑफिशियली कहा है कि हम जो फॉलो कर रहे हैं वो global standard build out by GSMA कर रहे हैं, जहां पे आपको सारे telecom operator वर्ल्ड में कहीं भी है वो सपोर्टेबल होंगे eSIM की हम कोई भी सेटिंग चेंज करते हैं। तो एक ये बहुत बड़ा चेंज हुआ Google के साइड से। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, रेगुलर अपडेट के लिए वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि बात करें यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि Google, क्योंकि यहाँ पे जो बात की जा रही है वो इस साल के लास्ट में, मतलब तब तक इंडिया में 5G प्रॉपर आ चुका होगा और तब आपको Google इंट्रोड्यूस करवाएगा, मतलब एक तरीके से रिप्रेजेंट करेगा अपना eSIM transfer update. लेकिन यहाँ पे एक्सपेक्टेशन हम लगा सकते हैं कि Android14 के अंदर शायद आपको ये नया अपडेट देखने के लिए मिले सब लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पे बात जो की जा रही है, क्योंकि देखी जाए तो eSIMTransfer आप ऑपरेटर चेंज कर रहे हैं, मतलब बहुत इजीएस्ट तरीके से आप किसी भी टाइम अपना ऑपरेटर चेंज कर सकते हैं, आप नई सिम को रिप्लेस कर सकते हैं, जैसे कि हमारे फिजिकल सिम कार्ड होता है वैसी फैसिलिटी आपको eSIM में मिलने वाली है। और सबसे पहले जो यूज़ कर पाएंगे वो कर पाएंगे Google के पिक्सल सेवन सीरीज के यूजर, क्योंकि वहां पे अपडेट आपको सबसे पहले देखने के लिए मिलेगा। अभी यूरोपियन कंट्री में भी टेस्ट चल रहे हैं जहां पे कुछ telecom operators ने इसे एक्सेप्ट किया है और वहां पे ये दावा भी किया है कि Google पिक्सल सेवन सीरीज में सबसे पहले आपको ये फैसिलिटी मिलेगी, शायद वहां पे बेटा वर्जन के अंदर ये ट्रायल चालू कर दे। तो यहाँ पे देखा भी जाएगा कि किस तरीके से ये वर्केबल रहेगा और ज़्यादा इजीएस्ट होगा या ज़्यादा सिरदर्द ना बन जाए। लेकिन eSIMTransfer आपके अपने हाथ में होता है और आपने अपने हिसाब से ही ऑपरेटर चेंज कर सकते हैं किसी भी टाइम। तो वहाँ पे कहीं ना कहीं जो telecom operator eSIM facility है वो और ज़्यादा इंक्रीज करेंगे और आपको और ज़्यादा बेहतर सर्विस देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि तब तक कस्टमर के हाथ में पावर नहीं आती, तब तक तो उन्हें मालूम ही है कि कौन जाके स्टोर पे बार बार सिम चेंज कर रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Google के पिक्सल सीरीज में अभी तक 5G अपडेट प्रॉपर नहीं आ पा रहा, तो Google उसमें क्या कर रहा है कि नए नए अपडेट तो लेके आता रहता है, लेकिन 5G को भी कहीं ना कहीं कंसिडर करना चाहिए इंडिया में। ये वीडियो आपको अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।